How to fix YouTube error preparing upload problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों, हम जब भी जाके यूट्यूब पर कोई भी वीडियोस अपलोड कर देते हैं तो वीडियो अपलोड करने के बाद, ठीक है, योर वीडियोस पर जाके आप चेक करें। योर वीडियोस पर दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दिया और दिखाई देते होंगे कि प्रिपेयरिंग अपलोड, ठीक है। तो आइए दोस्तों यहाँ पर हम भी करके देखते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों ये हो गया अपलोड वीडियो, ठीक है। उसके बाद इस वीडियो को सेलेक्ट किया और इसको नेक्स्ट पे क्लिक करके यहाँ पे मैंने इसको अपलोड कर दिया, ठीक है। How to fix it. तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपलोड पे क्लिक कर देते हैं। तो अपलोड पे क्लिक करते वक्त दोस्तों यहाँ पर आपको प्रिपेयरिंग अपलोड करके एक ऑप्शन मिलते हैं, ठीक है, ना ही अपलोड करके। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा जो है अभी यहाँ पर अपलोड बिल्कुल आसानी से हो जा रहा है। तो दोस्तों आपको करना क्या है यहाँ पे, यदि आपका जो वीडियो है वो अपलोड नहीं हो पा रहा है, ठीक है, यूट्यूब के अंदर पे, और आपको यहाँ पर सिर्फ एक ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है प्रिपेयरिंग अपलोड, ठीक है, तो उसको फिक्स करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले तो उस वीडियो को आपको डिलीट कर देना है, ठीक है। जो वीडियोस आप यहाँ पर दोस्तों आ, जो वीडियोस को आप अपलोड करने की कोशिश कर रहे हैं और जिसमें आपको प्रॉब्लम आ रहा है, उसमें आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी इश्यू हो रहा है, तो दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे करना क्या है, आपको उस वीडियो को डिलीट कर देना है। फ़ोन से डिलीट नहीं करना है, बस अपलोडिंग से डिलीट कर देना है, क्योंकि आपका अपलोडिंग नहीं हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है, बस डिलीट कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जाना है प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पर जाके यूट्यूब को लेटेस्ट वर्जन के साथ अपडेट करें, ठीक है। इसको अपडेट करना है आपको लेटेस्ट वर्जन के साथ। तो अपडेट करने के बाद दोस्तों आप जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर और नेटवर्क कनेक्शन वगैरह को फिक्स कर लें, ठीक है। उसके लिए आप dual SIM and mobile network पर जाके आप अपना नेटवर्क को स्विच कर सकते हैं, ठीक है। सिम सेलेक्ट कीजिए, नेटवर्क मोड पे जाके फोर जी और थ्री जी के बिटवीन नेटवर्क को स्विच करके देखिए। स्विच करने से नेटवर्क रिफ्रेश होते हैं, ठीक है। तो आपको करना है। उसके बाद सिस्टम मैनेजमेंट पर जाके एक बार नेटवर्क सेटिंग को भी रीसेट करके देखिए। यहाँ नीचे आपको बैकअप एंड रीसेट मिल जाएगा, तो रीसेट नेटवर्क सेटिंग यहाँ पे जाके आपको करना है, ठीक है। क्लिक कीजिए, सिम सेलेक्ट कीजिए, रीसेट सेटिंग पर क्लिक कीजिए, ठीक है। रीसेट सेटिंग पर क्लिक करने के बाद फ़ोन पासवर्ड भर देना है। उसके बाद यहाँ नीचे आपको क्लिक करना है रीसेट सेटिंग पर। तो जैसे आप इसमें क्लिक करोगे रीसेट हो जाएगा आपका नेटवर्क सेटिंग। यदि आपको यह सेटिंग मिल, मिल नहीं रहा है तो आप सेटिंग सर्च सेटिंग पर जाइए, रीसेट पर टाइप कीजिए और यहाँ पे आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग सेलेक्ट करते हुए नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, आपको और नीचे जाके एप्लीकेशन एंड परमिशन को ऑन करना है, ऐप मैनेजर पे जाना है। यहाँ पे जाके दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे पूरा आपको जाना है यूट्यूब यहाँ पे, ठीक है, यूट्यूब पे। उसके बाद इसको कर देना है फोर्थ स्टॉप, ओके करना है। उसके बाद इंटरनल स्टोरेज पर जाके क्लियर ऑल डेटा कर देना है और ओके करना है। उसके बाद जाइए दोस्तों परमिशंस पे, ठीक है। तो जितने भी परमिशन है आपको वन बाय वन अलाउ करना है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको अलाउ अलाउ करते जाना है जितने भी परमिशन है। तो सब परमिशन अलाउ करने के बाद डिवाइस को रिस्टार्ट करें। तो रिस्टार्ट करने के साथ ही साथ दोस्तों आप दोबारा से एक बार जाइए अपने मोबाइल पे और दोस्तों अपलोड करने की कोशिश कीजिए, प्रॉब्लम आपका एक ही बार में फिक्स हो जाएगा। और जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मोबाइल सॉफ्टवेयर भी अपडेट नहीं है, मोबाइल सॉफ्टवेयर को भी अपडेट करें ताकि आपका जो यूट्यूब का एप्लीकेशन है वो अच्छे से आपके डिवाइस पर रन करते रहे, ठीक है। तो ये है दोस्तों इसका सॉल्यूशन। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.